दोस्तों netexpert rl में आपका स्वागत है। आज मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूं कि cyber cafe जो ओपन करते हैं, जो कंप्यूटर की दुकान होती है जहां पर ऑनलाइन काम किया जाता है और बहुत सारे काम किया जाता है उसमें, ठीक है। आधार कार्ड डाउनलोड से लेकर के पैन कार्ड बनाना, ऑनलाइन वैकेंसीज पर फिलअप करना, लैंड प्रॉपर्टी पर काम करना, बहुत सारी काम होती है जो एक कैफ़े में होती है, ठीक है। तो cyber cafe खोलने के लिए आपको किन किन चीज़ों की रिक्वायरमेंट होगी, क्या क्या आपको खरीदना पड़ेगा, आज मैं इस वीडियो में आपसे इसी विषय में बात करने वाला हूं। तो आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं। cyber cafe खोलने के लिए सबसे पहले आपके पास होना चाहिए कंप्यूटर सिस्टम, ठीक है। पहला नंबर में कंप्यूटर। कंप्यूटर आपका जो है वो या तो डेस्कटॉप हो या फिर लैपटॉप हो, डेस्कटॉप या फिर लैपटॉप। अब कंप्यूटर, डेस्कटॉप या लैपटॉप, इनमें से कोई सा भी आपके पास होना चाहिए। अब इनका कॉन्फ़िगरेशन क्या होगा वो जान जाइए आप। एटलीस्ट I three होना चाहिए, कम से कम I three. और इसका जो जनरेशन होना चाहिए कम से कम एटलीस्ट जनरेशन जो होगी ना, जनरेशन वो आपका नाइन्थ जनरेशन से कम नहीं होना चाहिए, ओके। अब जो है इसका जो है ये मैंने जो बताया आपको कॉन्फ़िगरेशन बताया, ठीक है। अब इस पे रैम कितना हो, होना चाहिए, मेमोरी, ठीक है। रैम कम से कम four G B, four G B, otherwise eight G B, eight G B, four G B otherwise eight G B. कम से कम चार जी बी से नीचे का रैम का अभी कोई भी मतलब नहीं बनता। यदि आप ऐसे खरीदने भी जाएंगे ना मार्केट में सिस्टम, तो आपको कम से कम अभी जो है ना चार जी बी, आठ जी बी ऐसे ही आता है, ठीक है। अब दो जी बी वाला रैम जो है ना उसका ज़माना चला गया, अब दो जी बी वाला रैम वाला सिस्टम नहीं आता है। तो ये बाय डिफ़ॉल्ट आपको मिलेगा ही मिलेगा खरीदने के टाइम में। अगर आप असेंबल करवाते हैं सिस्टम तो सबसे बेस्ट है, ठीक है। उसमें आप अपनी मर्जी का चीज़ें लगा सकते हैं, अपनी मर्जी का प्रोसेसर लगा सकते हैं, अपनी मर्जी का आप रैम लगा सकते हैं, अपनी मर्जी का आप एस एस डी लगा सकते हैं, ठीक है। लेकिन असेंबल तब आप करवा पाइएगा डेस्कटॉप कंप्यूटर जब आपको डिवाइस की नॉलेज होगा। और यदि नॉलेज नहीं है तो आप दुकानदार के भरोसे अगर असेंबल करवाइएगा तो फिर आपका दुकानदार वैसा ट्रस्टेड मतलब होना चाहिए, ठीक है, भरोसे वाला, जो आपको गलत चीज़ ना दे, ठीक है। उसके बाद आपका दूसरा चीज़ आ जाता है प्रिंटर। कैफ़े के अंदर में आप प्रिंटिंग का भी सर्विस आपको देना पड़ेगा। कोई फोटो का स्टेट करने आएगा, कोई पीडीएफ भेज देगा आपको व्हाट्सएप में या ईमेल में, बोलेगा दस कॉपी बीस कॉपी हमें प्रिंट निकालना है, तो आपके पास क्या प्रिंटर होना चाहिए ही चाहिए। तो प्रिंटर हमारा कौन-कौन सा चाहिए, क्या चीज, कौन सा प्रिंटर की ज़रूरत होगा होगा आपको लेजर, लेजर जेट, दूसरा इंक जेट, इंक जेट। अब ये दोनों को समझ जाइए, लेजर जेट और इंक जेट प्रिंटर में क्या है। लेजर जेट प्रिंटर को आप यूज कर सकते हैं फोटोकॉपी पर्पस से, और इंकजेट प्रिंटर को आप यूज कर सकते हैं एज अ फोटो, फोटो निकालने के लिए। और कलर, अगर कोई पेज है और ए फोर साइज का या कुछ भी, तो आप इसको कलर फोटो भी आप निकालना चाहें तो यहाँ से आप कलर, आ, कलर फोटो स्टेट भी कर सकते हैं। Colour photo state, photo state, colour photo state भी आपका हो जाएगा। लेजर आप रखिए सिर्फ फोटोकॉपी के लिए। अब मैं क्यों बोलता हूँ कि लेजर फोटोकॉपी के लिए रखिए, लेजर बहुत ही किफ़ायती होता है, इसमें आपको ना कॉस्ट कम होता है। प्रिंटर महंगा होता है, इसमें देखिए लेजर प्रिंटर आपका कॉस्टली होगा और ये आपका चीप होगा। लेजर प्रिंटर आपका कॉस्टली होगा, लेकिन प्रिंटिंग कॉस्ट, प्रिंटिंग इसका चीप होगा और इसका प्रिंटिंग कॉस्टली होगा थोड़ा इंकजेट का। इसीलिए मैं बताता हूँ कि आप इंकजेट प्रिंटर का use photo, colour photo state हल्का फुल्का यूज के लिए आप कीजिए, फोटो वगैरह निकाल लीजिए आप कलर में। और फोटो स्टेट का यदि कोई कस्टमर आपके शॉप में आता है तो उसको लेजर प्रिंटर आप वहाँ पर यूज कर लीजिए। इसीलिए मैं बोलता हूँ दो प्रिंटर रखने के लिए। यदि आपके पास बजट नहीं है तो सिर्फ सिंगल प्रिंटर लेकर के आप दुकान अपना cyber cafe स्टार्ट कर लीजिए, नो प्रॉब्लम। बाद में जैसे ही आपके पास, आ, मतलब इनकम होगा, पैसे आएंगे, आप लेजर परचेज कर सकते हैं। अब बात रहेगी कौन सी ब्रांड का लेजर, अ, प्रिंटर लेना है, कौन सी ब्रांड का इंकजेट प्रिंटर लेना, कौन सी ब्रांड का लैपटॉप लूँ, कौन सा ब्रांड का डेस्कटॉप लूँ, ठीक है। यदि मुझसे सजेशन आप चाहते हैं तो आपको comment करना होगा, मैं comment में बताऊंगा, वीडियो में मैं किसी भी कंपनी का नाम अभी नहीं लेने वाला हूँ, ठीक है। तो ये प्रिंटर की बातें हो गई। अब तीसरा चीज़ हमारे पास आता है लेमिनेटर। एक लेमिनेशन मशीन होना चाहिए जहां आप क्या कर सकते हैं, लेमिनेशन मतलब जो डॉक्यूमेंट होता है ना, मैट्रिक का मार्कशीट हुआ, इंटर का मार्कशीट हुआ, ग्रेजुएशन का हुआ, कोई भी डॉक्यूमेंट, मैं फॉर एग्जांपल अभी बताया आपको, कोई भी डॉक्यूमेंट यदि आपको उसमें प्रोटेक्ट करना है, मतलब पॉलीथीन चढ़ाना है लेमिनेशन वाला, ठीक है, तो वो आपको लेमिनेटर आपके पास होना चाहिए। अब डिपेंड करता है कि लेमिनेटर कौन से साइज का आपके पास होना चाहिए, तो मैं रिकमेंड करूंगा A three size. A three size का एक लेमिनेटर आप ले लीजिए, जहां आप उसमें आप आधार कार्ड भी लेमिनेशन कर लेंगे, मैट्रिक का मार्कशीट भी लेमिनेशन कर लेंगे, और आपका रजिस्ट्रेशन कार्ड वगैरह होता है वो भी लेमिनेशन कर लेंगे। मतलब इन शॉर्ट ये समझिए कि ए फोर साइज तक का डॉक्यूमेंट आपके पास आने वाला है। मैक्सिमम ज़्यादा से ज़्यादा जो डॉक्यूमेंट साइज आएगा लेमिनेशन होने के लिए वो ए फोर साइज तक आएगा, ए थ्री बहुत कम आएगा। ए फोर से ए थ्री ज़्यादा बड़ा होता है, ठीक है। कुछ लोग, अ, को एक कन्फ्यूजन होगा पेपर साइज को लेकर के कि ए थ्री छोटा होगा और ए फोर जो है उससे बड़ा होगा। नहीं, ए थ्री ज़्यादा बड़ा हुआ, ए फोर उससे छोटा हुआ, ठीक है। ए थ्री जो है आपका ज़्यादा बिग बड़ा साइज में होगा और ए फोर उससे छोटा साइज में होगा। फोटो स्टेट वाला जो आप लोग देखते हैं ना पेपर, वो ए फोर साइज का होता है, ठीक है। तो आप ए थ्री अगर ले लेते हैं तो आपका टोटल प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा लेमिनेशन को लेकर के।
यदि आपको स्कैनिंग का काम बहुत ज़्यादा आता है, ठीक है, तो आपको एक स्कैनर, डेडिकेटेड स्कैनर रखना होगा। स्कैनर डेडिकेटेड, डेडिकेटेड का मतलब उसमें सिर्फ ना वो स्कैनिंग में ही काम आएगा और बाकी कोई काम उसमें नहीं होगा। जैसे आप अगर क्या चाहिएगा उसमें पेपर लगा देंगे और स्कैनिंग करेगा, फिर फोटो स्टेट निकलेगा, वो प्रिंटर वाला मैकेनिज्म इसमें नहीं होगा, सिर्फ and सिर्फ स्कैनिंग होगा। तो अब देखिए, यदि आपको स्कैनिंग का काम कम आता है आपके यहाँ, आपको लगता है कि नहीं आएगा, ठीक है, आ, एक अनुमान हो जाता है। देखिए, जब भी आप कोई भी बिजनेस करने वाले होते हैं ना, आपको पहले से एक अनुभव हो जाता है कि हमारा ये बिजनेस जो है कैसा चलने वाला है, क्या इसका स्कोप है, ठीक है। हंड्रेड परसेंट आपको अनुभव नहीं आएगा, लेकिन हाँ इतना अनुभव आपको हो जाएगा, अनुमान लग जाएगा आपको, ठीक है, थर्टी टू फोर्टी परसेंट अनुमान लग जाएगा। तो उस हिसाब से आप डिवाइस खरीदिएगा। लेकिन अब मैं बता देता हूँ, ये स्कैनर जो है आपको शुरुआत में नहीं लेना है। जब आपका cyber cafe ओपन हो जाएगा, जब छः महीना बीत जाएगा या दो महीना बीत जाएगा, आपको लगेगा नंबर ऑफ कस्टमर ज़्यादा है हमारा, स्कैनिंग का काम बहुत ज़्यादा आता है, तो डेडिकेटेड स्कैनर एक परचेज कर लेना है आपको मार्केट से। डेडिकेटेड, डेडिकेटेड स्कैनर रहने से आपको बेनिफिट क्या होगा कि जो आप डॉक्यूमेंट जब स्कैन कीजिएगा ना, बहुत ही फास्ट स्कैन करेगा ये। और जो प्रिंटर के साथ में जो स्कैनर होता है ना, उसकी स्पीड थोड़ा स्लो रहता है कंपेयर टू डेडिकेटेड स्कैनर जो होता है आपका। अब जैसे <clears throat> इसमें अगर मान लिया जाए कि एक डॉक्यूमेंट अगर आपका तीन सेकेंड में ये स्कैन करेगा तो वो लगाएगा दस सेकेंड, ठीक है, स्पीड ज़्यादा लगाता है। कुछ कुछ प्रिंटर मार्केट में है, ऐसा भी ब्रांड है, ऐसा भी ब्रांड का नाम मैंने पहले ही वीडियो में बोला, ब्रांड का नाम अभी नहीं लूँगा, जिनको भी जानना हो तो हमें कमेंट कीजिएगा, कमेंट में मैं बताऊंगा। कुछ कुछ ब्रांड ऐसे भी हैं, ठीक है, जिनका स्कैनर जो है डेडिकेटेड स्कैनर को टक्कर देता है, हंड्रेड परसेंट नहीं नाइन्टी नाइन परसेंट टक्कर देता है, वन परसेंट ही उसमें मैं माइनस रखूँगा क्योंकि मैंने टेस्टिंग किया हुआ है, ठीक है। डेडिकेटेड स्कैनर में भी डॉक्यूमेंट को स्कैनिंग एक साथ लगाया और दूसरे वाले में भी, प्रिंटर वाले भी स्कैनर में एक साथ लगाया और दोनों को एक साथ स्टार्ट किया, ठीक है। बस थोड़ा सा पलक झपकने का मतलब अंतर में ही 99% कहा तो समझ लीजिए कि टक्कर दे दिया, ठीक है, एक परसेंट मैं नहीं देता हूँ, इतने में दोनों स्कैनिंग कंप्लीट किया था, ठीक है। लेकिन डेडिकेटेड स्कैनर और प्रिंटर वाला स्कैनर में अगर आप मान लीजिए स्कैनिंग का काम कर रहे हैं, उसी टाइम फोटोकॉपी करना हुआ तो आपको दिक्कत हो जाएगा। इसीलिए मैं कहता हूं कि आप डेडिकेटेड स्कैनर एक रखने के लिए। तो कितना डिवाइस हो गया हमारा, एक दो तीन चार, चार डिवाइस हो गया, ठीक है। आप यदि मान लिया जाए अपने शॉप में ई के वाई सी पैन कार्ड बनाना चाहते हैं, या फिर मान लिया जाए कि वृद्धा पेंशन जो होता है उसका आप ई के वाई सी करना चाहते हैं, या ए ई पी एस का काम करना चाहते हैं, मनी विड्रॉल का काम करना चाहते हैं, तो ई के वाई सी से रिलेटेड जो भी काम होता है ना, उसमें एक बायोमेट्रिक डिवाइस की ज़रूरत पड़ता है। तो आपको क्या रखना होगा, बायोमेट्रिक डिवाइस, बायोमेट्रिक डिवाइस, अब बायोमेट्रिक डिवाइस कौन सा ले, ठीक है, तो देखिए जनरली आपको शॉप में ना रखने के लिए, ठीक है, आ, मोर्फो मैं बताता हूँ, मोर्फो और मंत्रा। मोर्फो ले लीजिए या मंत्रा ले लीजिए, आप दोनों में से कोई एक आप ले लीजिए, ठीक है। मोर्फो थोड़ा कॉस्टली है, मंत्रा थोड़ा चीप है, सस्ता है, ठीक है। तो <clears throat> दोनों ही आपका सिंगल फिंगरप्रिंट डिवाइस है, ठीक है। ऐसा नहीं कि मोर्फो या मंत्रा ले लिया बायोमेट्रिक डिवाइस, उसके बाद कल को हम आधार कार्ड बनाने वाले काम ले लेते हैं, ठीक है, अब इसी से आधार कार्ड भी बनाने लग जाएंगे, नहीं होगा। आधार कार्ड बनाने के लिए फिंगर स्लैप डिवाइस होता है, जिसमें क्या कि आ, एक साथ चार फिंगर लगता है, ठीक है, वो अलग डिवाइस होता है, उसकी डिस्कस अभी मैं नहीं कर रहा हूँ। ये सिंगल फिंगरप्रिंट डिवाइस की मैं बात कर रहा हूँ। तो आपका मोर्फो ले लीजिए या मंत्रा ले लीजिए, मोर्फो थोड़ा कॉस्टली होगा, मंत्रा थोड़ा चीप होगा, सस्ता होगा। अब मोर्फो का जो आपका आरडी होगा ना, वो मैं बता देता हूँ, कोई भी कंफ्यूजन आपके दिल में नहीं रखना चाहता हूँ, मतलब बिल्कुल क्लियर कर देता हूँ। मोर्फो का जो आरडी होगा ना, ठीक है, वो महंगा होगा, ये आपका 375 प्लस जीएसटी लग जाता है इसमें, और मंत्रा का जो है 100 प्लस जीएसटी लग जाता है इसमें, ठीक है। तो ये देख लीजिए, मंत्रा का जो है आपका आरडी ईयरली बहुत सस्ता है, आपका जीएसटी लगा के एक सौ अठारह रुपये आपका आरडी रिन्यूअल होता है, और मोर्फो का आपका लगभग चार सौ तैंतालीस रुपये समथिंग कुछ टोटल चला जाता है जीएसटी लगा करके। एग्जैक्टली मुझे याद नहीं है मोर्फो का, क्योंकि मैं मोर्फो जो है ना यूज नहीं करता हूँ, आ, मेरा भी सेंटर है तो मैं मंत्रा यूज करता हूँ। मोर्फो सिर्फ मैं सिर्फ मैं एक समझिए एक बैकअप के तौर पर रखा हुआ हूँ कि कभी मान लिया कि ज़रूरत पड़ा डबल सिस्टम में काम करने के लिए तो मोर्फो से काम कर लिया। तो इन शॉर्ट ये समझिए कि आपकी मर्जी, आप मोर्फो ले या मंत्रा ले, आपको जो सूटेबल लगे आप ले लीजिएगा, एक बायोमेट्रिक डिवाइस की ज़रूरत पड़ेगी। अब देखिए जितनी डिवाइस हमने यहाँ पर लिखा है, ठीक है, अब इतनी डिवाइस को चलाने के लिए आपको इलेक्ट्रिसिटी की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है, एक बिजली कनेक्शन भी आपको लेना पड़ जाएगा, ठीक है। चलिए वो तो कॉमन सी बात है, वो तो आप ले ही लीजिएगा, लेकिन आपको जब पावर फेल्योर होगा, आपका पावर फेल्योर, पावर जब चला जाएगा आपका, तब क्या होगा, आपका जो है ना पावर जाने के बाद आपका सिस्टम बंद हो जाएगा। तो आपको लेना होगा एक यूपीएस, ठीक है, यूपीएस या इन्वर्टर लेना होगा आपको, और मिनिमम वन किलोवाट, वन किलोवाट तो लेना ही पड़ेगा मिनिमम आपको, इससे नीचे नहीं, वन किलोवाट कम से कम लेना पड़ेगा। और उसके अगर ज़्यादा ले सकते हैं तो बेस्ट है। और दूसरी चीज़ें मैं ये बता रहा हूँ कि आपको बैटरी का भी ज़रूरत पड़ेगा। बैटरी भी आपको कितना लेना है, मिनिमम की मैं बात कर रहा हूँ, मैक्सिमम में अभी नहीं जा रहा हूँ। वन फिफ्टी ए एच, एक सौ पचास एम्पियर का आपको बैटरी लेना पड़ेगा। अगर आप दो सौ बीस एम्पियर लेते हैं तो बेस्ट है, ओके। तो आपका हो गया इन्वर्टर और बैटरी। अब इन्वर्टर में मैं बता देता हूँ, ठीक है, बिल्कुल क्लियर आपका कंफ्यूजन मैं बिल्कुल नहीं रखना चाहूँगा कि जो इन्वर्टर होगा ना आपका, वो आपका दो तरह का इन्वर्टर मार्केट में मिल जाएगा आपको, डिजिटल और दूसरा साइन वेव। साइन वेव तो आपको क्या करना है, साइन वेव वाला लेना है, इसे लेना है आपको साइन वेव। डिजिटल थोड़ा सस्ता होगा, साइन वेव थोड़ा महंगा होगा, लेकिन देखिए मैंने क्या कहा था कि मैं तो आपको इस वीडियो में बिल्कुल सस्ते से सस्ते में काम निकालने वाला ही चीज़ बताऊंगा कि इतना लेना है, नहीं तो अदरवाइज लेने के लिए तो बहुत सारे सामान होती है कैफ़े के लिए, ठीक है। लेकिन डिपेंड करता है आपकी रिक्वायरमेंट के लिए कि आपका रिक्वायरमेंट कितना होगा, वो बेसिक रिक्वायरमेंट बस मैं अभी बता रहा हूँ आपको। तो आपका साइन वेव थोड़ा महंगा होगा, ठीक है। अब डिजिटल और साइन वेव दोनों इन्वर्टर में डिफरेंस क्या है वो मैं होगा तो कभी मैं बता दूंगा किसी और वीडियो में, लेकिन अभी इन शॉर्ट ये समझिए कि आपको मान लिया जाए फॉर एग्जांपल के तौर पर बता रहा हूँ, यदि डिजिटल इन्वर्टर आपको पाँच हज़ार का आता है तो साइन वेव आपका पचपन सौ या छः हज़ार का आएगा, बस इतना का डिफरेंस होगा, डबल का तो डिफरेंस होगा नहीं। तो इतनी चीज़ें हो गई आपकी। इतना सामान आपको एक cyber cafe खोलने के लिए परचेज करना होगा मार्केट से, उसके बाद आपका cyber cafe खुल पाएगा। और दो, मैं एक चीज़ और बता देना चाहता हूँ, जो 220 एएच का जो बैटरी होगा आपका कितना देर बैकअप दे देगा यदि बिजली कट ऑफ हो जाता है बीच में, तो five to six hours, five to six hours आपका बैकअप निकाल देगा ये। ओके, तो ये चीज़ें थी आपका सारा डिवाइस का लिस्ट, मैकेनिज्म है वो सारा मैंने इस वीडियो में बता भी दिया है, मैकेनिज्म भी बता दिया। सिर्फ ऐसा नहीं कि मैंने वीडियो में सिर्फ आपको बता दिया computer, printer, lamination machine, scanner, मैंने फंक्शन भी बता दिया कि किसका क्या काम होता है, ठीक है। प्रिंटर का क्या काम है, लेमिनेटर का क्या काम है, तो स्कैनर का क्या काम है, फंक्शन भी मैंने बता दिया है आपको। तो <clears throat> उसके बाद जो है <clears throat> मैं एक चीज़ और आपको बता देना चाहता हूँ कि ये जब आप इतना चीज़ें परचेज करके आप शॉप ओपन करेंगे तो आपको इनकम कितना आएगा, ठीक है, इनकम कितना आएगा। तो इनकम के लिए मैं अभी इस वीडियो में डिस्कस नहीं करूंगा, आप हमारे इस चैनल में बने रहिए, हो सके तो सब्सक्राइब कर लीजिए हमारा चैनल। अगला वीडियो जो मैं बताऊं, बनाऊंगा वो इनकम से ही रिलेटेड बनाऊंगा, आपको इनकम कितना आएगा। हो सकता है आपका इतना ही में इन्वेस्टमेंट हो गया एक लाख रुपए, फॉर एग्जांपल एक लाख रुपए आपका इसमें इन्वेस्टमेंट हो गया, तो क्या आपको इनकम आएगा? एक लाख रुपए इन्वेस्टमेंट भी किया, उसके बाद आप काम भी करेंगे, पूरा दिन का ड्यूटी भी देंगे आप, और cyber cafe चलाने के लिए तो आप तो बिल्कुल <clears throat> मतलब अंगूठा छाप तो नहीं होंगे, लिटरेट पर्सन भी होंगे, पढ़े लिखे भी होंगे, एक पढ़े लिखे का मजदूरी भी अपना देखिएगा। तो इसमें क्या होगा कि कुछ इनकम ठीक ठाक होना चाहिए, जब भी तो आप काम कीजिएगा। तो cyber cafe खोलने का जो इनकम होगा ना, वो मैं आपको अगली वीडियो में बताऊंगा। और इनकम कैसे होगा मैं एक आपको अनुमानित इनकम बताऊंगा, हो सकता है आपका उससे भी क्रॉस कर जाए या हो सकता है उससे भी डाउन हो जाए, क्योंकि आपका इनकम होता है आपके काम पर और नंबर ऑफ कस्टमर पर। अगर ये आपके पास नंबर ऑफ कस्टमर ज़्यादा है, ठीक है, काम आपको नहीं आता है, मेरे पास कस्टमर आया पैन कार्ड बनाने के लिए, नहीं आता है, ठीक है, तो अब क्या कहेंगे वहाँ पर इनकम डाउन होगी।
मेरे पास आया कोई और बोला कि आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक करना, मुझे नहीं आता नंबर लिंक करना, क्या होगा वहाँ, इनकम डाउन होगी। तो डिपेंड करता है आपका नॉलेज पर। तो देखिए ये जो cyber cafe से रिलेटेड है, मेरा दो से तीन वीडियो आएगा इस पर, हो सकता है ज़्यादा ही आ जाए, ठीक है, दो से तीन वीडियो तो मिनिमम आएगा, हो सकता है ज़्यादा ही भी ना आ जाए। तो क्या क्या सॉफ्टवेयर की रिक्वायरमेंट होगी आपको, कौन कौन सा सॉफ्टवेयर की नॉलेज आपको रखना पड़ेगा, और उसके बाद कौन कौन सी वेबसाइट्स में आपको काम करना पड़ेगा, ठीक है, वो सारी चीज़ें मैं वन बाय वन प्रत्येक वीडियो में बताता जाऊंगा। और उसके बाद अब आ जाइए मेन टॉपिक पर, जो सबके मन में एक सवाल रहता है, प्रत्येक व्यक्ति के मन में एक सवाल रहता है कि अब जो है cyber cafe तो खोल करके बैठ गए, हमें लाइसेंस कहाँ से मिलेगा। तो cyber cafe के लिए जो है लाइसेंस वगैरह लेने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ता है। आप सिंपली क्या कीजिए, एम एस एम ई में रजिस्ट्रेशन करवा लीजिए। यहाँ लिख देता हूँ एम एस एम ई, गूगल पे सर्च करेंगे आ जाएगा। यहाँ पर एक रजिस्ट्रेशन करवा लीजिए आप अपना शॉप का एम एस एम ई में। Aadhaar card, PAN card, Aadhaar registered mobile number पर आपको ओ टी पी आएगा, ओ टी पी डाल करके रजिस्टर कर लीजिएगा। अगर इसके, इसका एम एस एम ई का जो है ना पर्टिकुलर डेडिकेटेड वीडियो मैं एक से दो दिन में बना, बनाने भी वाला हूँ, ठीक है, कि इसका सही से रजिस्ट्रेशन कैसे करना, एक्चुअल रजिस्ट्रेशन, ऐसा नहीं कि कुछ से कुछ डाल दिया उस पर साइट पर, नहीं आया समझ में कुछ भी डाल दिया, ऐसा नहीं, एक्चुअल रजिस्ट्रेशन कैसे होता है वो मैं वीडियो लाऊंगा इस पर। I hope आपको हमने जितना समझाया है कैफ़े के रिगार्डिंग, कैफ़े को खोलने के लिए जितना भी चीज़ों की ज़रूरत होती है, तो आपको समझ में भी आ गया होगा और वीडियो पसंद भी आया होगा। मुझे आशा है कि बिल्कुल पसंद आया होगा। यदि हमारा वीडियो आपको पसंद आया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके ही आप एग्जिट लीजिएगा और हो सके तो शेयर भी कर लीजिएगा। Thank you very much.